नमस्कार दोस्तों, Practice Wallah यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग railway youth science book का प्रैक्टिस सेट नंबर 34 पर इस वीडियो में बात करेंगे। तो आप वीडियो को पूरा देखिए, आपके लिए एक एक सवाल इम्पोर्टेंट है। दोस्तों आपके एग्जाम में इस वीडियो से सेम टू सेम सवाल देखने को मिलेगा, तो आप एक एक सवाल का इम्पोर्टेंट समझिए और अच्छे से तैयारी कीजिए। ओके दोस्तों, चलिए हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन एक नंबर कह रहा है कि प्रिज्म द्वारा इनमें से किस रंग की प्रकाश किरण का विचलन अधिकतम होगा। चार ऑप्शन दिया गया है, इनमें से आपको चुनकर बताना है कि प्रिज्म द्वारा इनमें से किस रंग की प्रकाश किरण का विचलन अधिकतम होगा। तो आपको बैगनी रंग का होगा। किस रंग का होगा दोस्तों? तो बैगनी रंग का। ऑप्शन डी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दो नंबर कह रहा है कि जब श्वेत प्रकाश की पतली किरण को प्रिज्म से गुजारा जाता है तो प्रकाश डैश होगा। तो प्रकाश जो है आपको वर्ण विक्षेपित होगा। तो प्रकाश क्या होगा दोस्तों? तो प्रकाश जो है आपको वर्ण विक्षेपित होगा। ऑप्शन डी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन तीन नंबर कह रहा है कि डैश रंग का विचलन कोण सबसे कम होता है। चार ऑप्शन दिया गया है, इनमें से आपको चुनकर बताना है कि किस रंग का विचलन कोण सबसे कम होता है। तो आपको लाल रंग का विचलन कोण जो है आपको सबसे कम होता है। किस रंग का होता है दोस्तों? तो लाल रंग का। ऑप्शन डी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ रहा है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसे लगी। दोस्तों अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चार नंबर कह रहा है कि सूर्य की रोशनी को उसके संघटक रंगों में कौन विभाजित कर सकता है। चार ऑप्शन दिया गया है, इनमें से आपको चुनकर बताना है कि सूरज की रोशनी को उसके संघटक रंगों में कौन विभाजित कर सकता है। तो प्रिज्म कर सकता है। कौन विभाजित कर सकता है? तो प्रिज्म। ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पाँच नंबर कह रहा है कि प्रिज्म क्या करता है। प्रिज्म जो है आपको क्या करता है? तो प्रिज्म जो है यह उसके जरिए गुजर रहे प्रकाश का तितर बितर करता है। प्रिज्म जो है आपको यह उसके जरिए गुजर रहे प्रकाश का तितर बितर करता है। तो ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन छः नंबर कह रहा है कि वर्णक्रम यानी स्पेक्ट्रम के कौन से दो रंग इसके दोनों सिरों का निर्माण करते हैं? तो आपको बैगनी और लाल रंग करते हैं। कौन करते हैं दोस्तों? तो बैगनी और लाल रंग। ऑप्शन ए जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सात नंबर कह रहा है कि जल की बूंदों से डैश होकर इंद्रधनुष बनता है। तो जल की बूंदों से प्रकाश का प्रतिबिंबन एवं अपवर्तन होकर इंद्रधनुष बनता है। तो ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आठ नंबर कह रहा है कि श्वेत प्रकाश के सात रंगों में से कौन सा कांच के प्रिज्म द्वारा प्रकाश के परिक्षेपण के बाद सबसे कम विचलित होता है? तो लाल रंग सबसे कम विचलित होता है। कौन सा रंग सबसे कम विचलित होता है? तो लाल रंग। ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नौ नंबर कह रहा है कि श्वेत प्रकाश के निम्न में से किस रंग की तरंग दैर्ध्य उच्चतम होती हैं? तो आपको लाल रंग की तरंग दैर्ध्य जो है आपको उच्चतम होती है। किस रंग की होती है दोस्तों? तो लाल रंग की। ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दस नंबर कह रहा है कि जब श्वेत प्रकाश जो सात रंगों का मिश्रण है कांच के प्रिज्म से होकर गुजरता है तो उसका परिक्षेपण क्यों होता है? क्योंकि श्वेत प्रकाश के सात रंग कांच के प्रिज्म से अलग अलग चाल से गुजरते हैं, इसीलिए उसका परिक्षेपण होता है। तो ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको ग्यारह नंबर कह रहा है कि जब प्रकाश प्रिज्म से गुजरता है तो कौन सा रंग सबसे कम विपथित होता है? तो आपको लाल रंग सबसे कम विपथित होता है। कौन रंग दोस्तों? तो लाल रंग सबसे कम विपथित होता है। तो ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बारह नंबर कह रहा है कि प्रकाश को प्रिज्म से गुजार कर स्पेक्ट्रम प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? तो आपको आइजैक न्यूटन थे। कौन थे दोस्तों? तो आइजैक न्यूटन। ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि प्रकाश को प्रिज्म से गुजार कर स्पेक्ट्रम प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? तो आइजैक न्यूटन थे। कौन थे दोस्तों? तो आइजैक न्यूटन। ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपको तेरह नंबर कह रहा है कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या है। विद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या है दोस्तों? तो आपको काइल और चुंबकीय क्षेत्र के बीच सापेक्ष गति के कारण विद्युत धारा का उत्पादन ही विद्युत चुंबकीय प्रेरण है। तो ऑप्शन ए जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चौदह नंबर कह रहा है कि इनमें से कौन सी धातुओं का उपयोग विद्युत तार बनाने के लिए किया जाता है। चार ऑप्शन दिया गया है, इनमें से आपको चुनकर बताना है कि कौन सी धातुओं का उपयोग विद्युत तार बनाने के लिए किया जाता है। तो तांबा का उपयोग किया जाता है। किसका उपयोग किया जाता है? तो तांबा का। ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पंद्रह नंबर कह रहा है कि दो चालक समान दिशा में धारा ले जाने पर क्या होगा। दो चालक समान दिशा में धारा ले जाने पर क्या होगा? तो चालक एक दूसरे को आकर्षित करेंगे। तो क्या होगा दोस्तों? तो चालक एक दूसरे को आकर्षित करेंगे। ऑप्शन ए जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सोलह नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रभाव विद्युत के कारण नहीं होता है। चार ऑप्शन दिया गया है, इनमें से आपको चुनकर बताना है कि कौन सा प्रभाव विद्युत के कारण नहीं होता है। तो आपको संकुचन प्रभाव जो है आपको विद्युत के कारण नहीं होता है। कौन सा प्रभाव नहीं होता है? तो संकुचन प्रभाव नहीं होता है। ऑप्शन डी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सत्रह नंबर कह रहा है कि इलेक्ट्रिक चार्ज यानी क्यू बटा समय यानी टी बराबर होता है। तो इलेक्ट्रिक चार्ज क्यू बटा समय टी बराबर होता है, तो इलेक्ट्रिक धारा आई के बराबर होता है। किसके बराबर होता है? तो इलेक्ट्रिक धारा आई के। ऑप्शन ए जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अठारह नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से वैज्ञानिक ने दो आवेशित कणों के बीच आकर्षण या प्रतिकर्षण के बल को नियंत्रित करने वाला नियम दिया है? तो आपको चार्ल्स कुलम्ब ने दिया है। किसने दिया है दोस्तों? तो चार्ल्स कुलम्ब ने। ऑप्शन डी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 19 नंबर कह रहा है कि किसी आवेश का विद्युत क्षेत्र बल है, किसी आवेश का विद्युत क्षेत्र बल है तो आपको दूरी के वर्ग के साथ घटता है। क्या है दोस्तों? तो दूरी के वर्ग के साथ घटता है। ऑप्शन डी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 20 नंबर कह रहा है कि आपको डैश श्रेणी परिपथ का एक उदाहरण है। चार ऑप्शन दिया गया है, इनमें से आपको चुनकर बताना है कि कौन श्रेणी परिपथ का एक उदाहरण है। तो सजावटी लाइटें जो हैं आपको श्रेणी परिपथ का एक उदाहरण है, तो ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको 21 नंबर कह रहा है कि एक फ्यूज का कार्य सिद्धांत होता है। एक फ्यूज का कार्य सिद्धांत क्या होता है? तो आपको विद्युत धारा द्वारा उत्पन्न ऊष्मा होता है। एक फ्यूज का कार्य सिद्धांत जो है आपको विद्युत धारा द्वारा उत्पन्न ऊष्मा होता है। ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 22 नंबर कह रहा है कि विद्युत परिपथों में विद्युत धारा के प्रवाह के कारण डैश के रूप में हानियां होती हैं। तो आपको ऊष्मा के रूप में हानियां होती हैं। किस रूप में हानियां होती हैं? तो ऊष्मा के रूप में। ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको 23 नंबर कह रहा है कि एक लघु पथित परिपथ में धारा डैश है। तो एक लघु पथित परिपथ में धारा अत्यधिक तेजी से बढ़ती है। क्या होती है दोस्तों? तो अत्यधिक तेजी से बढ़ती हैं। ऑप्शन ए जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 24 नंबर कह रहा है कि श्रेणी संयोजन में प्रत्येक प्रतिरोध से गुजरने वाली धारा डैश है। चार ऑप्शन दिया गया है, इनमें से आपको चुनकर बताना है कि श्रेणी संयोजन में प्रत्येक प्रतिरोध से गुजरने वाली धारा डैश है। तो आपको सभी प्रतिरोधों में बराबर होती हैं। क्या होती हैं धारा? तो सभी प्रतिरोधों में बराबर होती हैं। ऑप्शन डी जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 25 नंबर कह रहा है कि कई प्रतिरोधों को समानांतर क्रम में संयोजित करने को इनमें से किसके समतुल्य माना जा सकता है? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा चालक की अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल में वृद्धि करने के समतुल्य माना जा सकता है। किसके समतुल्य माना जा सकता है? तो आपको चालक की अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल में वृद्धि करने के समतुल्य माना जा सकता है। तो ऑप्शन ए जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, आज का प्रैक्टिस सेट में इतना ही सवाल था। मैं उम्मीद करता हूं कि सारे सवाल आपको याद हो गया होगा। दोस्तों अगर आपको सारे सवाल याद नहीं हुआ है तो इस वीडियो को फिर से देखिए, आपके लिए एक एक सवाल इम्पोर्टेंट है। आपके एग्जाम में इस वीडियो से सेम टू सेम सवाल देखने को मिलेगा। ओके, मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं, तब तक के लिए टेक केयर दोस्तों एंड बाय।